और इस वक्त की बड़ी खबर करूख करते हैं, बिहार से बड़ी खबर है, विकाथ सील इंजल पार्टी के अध्धक्ट मुकेज शाहनी आथ शाम बीजेपी के राष्टी अध्धक्ट जेपी नडदा से मिलने के लिए दिलने जा रहे हैं, सूत्रों के हवाले से खबर है कि उनकी पार्टी एंडिये में शामिल हो सकती है आखरी दौर की वाचीत होगी बीजेपी की तरब से पेशकर्ष पर सहनी आखरी फैसला लेंगे सूत्रों के मताविक मुकेश सहनी को बिहार में एक M.L.C. और मंत्री पत का उफर मिला है लोगसवा में सीट मिलने पर कोई ठोस नहीं है सहनी ने अपना रास्ता खुला रखा है बीजेपी से अगर डील नहीं हुई तो महागडवन्दन का भी रुख कर सकते हैं तो बड़ी खबर वियार से आ रही है जहां पर मुकेश सहनी जो की विकासील इंसान पार्टी यानि की वियाईपी पार्टी के प्रकास क्या जानकारी मिल रही है वियाईपी दल खुलेकर जो सुत्रों के अंसार जानकारी मिली थी कि पहले तो वो दिल्ली गये थे और फिर शाम लॉट आये कल लेकिर आज फिर से उनको बुलावा आया है और शाम में वो फिर निकलेंगे दिल्ली के लिए और फिर वहा सब्सक्रीब कर आफनी तो जांद को लेकर कि अगर सारे भासनि को ख और जाहियर तो जेकर जड़ाएं कि पाशियर कि पू rate लेकि मुकेस बाद से अघ हुआ Di Whatsapp किन जो आपचनी है कि दिहार में की का बद और हूर इक मंतुई पद यगात बीख शाएं सम्भावना है कि NDA में वो शामिल हो सकते हैं तो ऐसे में NDA का कुंदबा विहार में एक बार फिर बढ़ जाएगा हालां कि 2020 में का जो विधान सबा चुनाव हुआ था उसमें मुकेश चानी NDA में ही थे बाद में उन्होंने मंत्रीपत सिस्कीफा दे लिया था और उनके जो ती-चार एमेले थे वो सब शामिल हो गया थे बीजेपी में ही धन्यवाद आपका अफ़काश जी हमारे साथ जूलने के लिए जानकारी और अबडेट्स को देने के लिए तो मुकेश चहनी आज जेपी नड़ा से मुलाकात करेंगा किसानों का अंदोलन को लेकर बड़ी खबर है 23 फसलों पर MSP गरेंटी कानून की मांग को लेकर अंदोलन जारी है सरकार ने अपनी मागों को मनवाने के लिए सरकार से मागे मनवाने के लिए किसानों ने रेल रोको अंदोलन शुरू कर दिया है दोपर बारव बजे से लेकर शाम चार बजे तक का ये आंदोलन है और देखे तस्वीरे भी आनी शुरू हो गई है सायूक्त किसान मोर्चा और भारती किसान मजदूर संगर समीति के हवान पर किसानों का चार घंटे का रेल रोको अभियान जारी है किसान पट्रियों पर बैट कर सरकार के खिलाब ग्रोथ पुर्दशन कर रहे हैं पंजाब में 60 जगों पर रेल रोको अंदोलन जारी है हमारे साथ हमारे दो सायूकी जुड़ गए हैं सचिन हमारे साथ मौजूद है और असीम बसी हमारे साथ जुड़े हुए हैं सचिन क्या तस्वीरे निकल कर सामने आ रही है और कितना असर है किसानों के रेल रोको अंदोलर का जी देखिए पंजाब में किसानों के रेल रोको का खासा असर है मैं शंबू बॉर्डर पर हूँ यहां शंबू बॉर्डर पर जो अमरित सर दिल्ली रेल ट्रेक है उसके उपर किसान जो है पूरे 12 बजे किसान यहां आगे थे और हजारों किसान है शंबू बॉर्डर क्योंकि यहां से तकरीबन 500 मीटा दूर है जो निशनल हाईवे 44 है वहां से किसान उठे हैं और यहां रेल्वे ट्रैक के उपर आके बैठ गए हैं तो किसान जो है रेल्व सेंटर बना हुआ है वहां दोर-दोर किसान ही किसान जो है नजर आते हैं रेल ट्रैक के उपर तो किसानों का यह अज रेलों को आवान है पर इस बीच एक गटना यहां बड़ी अजीब सी घटी है कि किसान बारा बजे जो है यहां पर बैठ गए थे रेल ट्रैक पर वहीं बीच में कि यह किस तरह से ट्रेन जो है माल गाड़ी जो है बावजूद इसके किसान बारा बजे पूरे यहां इस रेल ट्रैक के उपर आगे थे तो अंबाला जो है यहां से दूर नहीं है तो उस तरफ से यह कैसे यह ट्रेन जो है आगई जो रेलवे के करमचारी हैं रेल कर दी गई है तमाम अधिकारियों के साथ की किसान बड़ी संक्या में शंबू बार्ट पर आप देख सकते हैं किस तरह किसानों क्योंकि आज बारा से चार का कॉल दिया था और आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह रेल ट्राक पर किसान यहां पर बैठे हैं और लगातार बारा बज़े से धरना जा रही है क्योंकि यह जो एजिटेशन चुरुआ होता है तेरा तरीक से तब से लगातार प्रोग्र किसान यहां है क्या नाम आपका मैं मंजीजी सिंग राष्ट्रिय देख बारती कसान मीदूर रिडर पर जो आप देख रहे हो भी जो सेंटर सरकार है जो नरदाई रूमें किसानों के उपर तस्द्द कर रही है उसके कारन यह रेलों को अंदोलों आज किया गया था बारह म चार महीं तक है जो पूरे बारत में सक्सेस्फुल हुआ है क्योंकि बाहर ले जो स्टेट है हमारी प्जाब के स्वाई उनमें से भी हमारे पास मैसे जा रहे हैं बहुत बढ़िया रही है प्रोग्राम और आगे भी जो कालोगी बढ़िया रहेगी आप देख सकते हैं कि प अचलरेशन और करेंगे जो पूरा एजिटेशन फार्मस का यहां बचल रहा है खास करके MSP को गरंटी लौब नाने के लिए और जो तस्वीरें दिख रहे हैं उससे ये समझ में आ रहा है कि इनका जो 12 से 4 का कारिक्रम है वो सफल भी हो रहा है बहुत धन्यवाद असीम आपका सचिन आपका भी बहुत शुक्रिया तो 12 वज़े से लेकर 4 विजता किसान संगठन जो है वो रेल रोको आंदोलन कर चुके हैं और उसकी तस्वीरें अलग लग जो सामने आ रहे हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं लुक्समा चुना से पहले हर्याणा में बीजेपी को बड़ा जटका लगा है बड़ी ख़बर हिसार से है जहां पर सांसत ब्रजेंद सिंग कॉंग्रस में शामिल हो गए पूर्व केंदरी मंतरी चौधरी बिरेंज सिंग के बेटे हैं ब्रिजेंदर सिंग ब्रिजेंदर सिंग ने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया है और अब कॉंग्रस में शामिल हो गए हैं आज सुबह ही उन्होंने इस्तीफा दिया था अपने पार्टी आला कवान का उन्ह लोकसवा चुनाव से पहले राजस्थान में हर्याना में बड़ा जटका लगा है वही कॉंग्रेस में शामिल होने के बाद सांसद ब्रजेन सिंग ने एबीपी निउस सकास बाचीत की उन्होंने का कि समय आने पर उनके पिता चोधी बिरेन सिंग भी कॉंग्रेस द्वाइन क इस वक्त हमारे साथ है सर भाजपा चोड़ने के तीन आपने बड़े कारण बताए उसके बाद लेकिन आकलन ये भी लगाया जा रहा है कि मन मुताबिक जो सीट है वो नहीं मिल पारी थी इसलिए चोड़ा ने वो कहीं से भी ये ये जॉइनिंग मेरी आज हुई है लेकिन म अगातार ये सवाल उठाए जा रहे थे कि जो पार्टी है वो जो सीट है आपको शायद नहीं देने वाली थी वो तो कोई कंसेट्रेशन नहीं नहीं मैंने इसलिए का कि मेरी जॉइनिंग आज हुई है लेकिन बात बहुत समय से चल रही थी देखिए भाजपा छोड़कर अब कॉंग्रेस का दामन धाम लिया है हिसार से भाजपा के सांसद रहे और पिताजी भी यानि की चौधरी ब्रेंदर सिंग भी अब कॉंग्रेस का दामन धामेंगे साफतार पर इस बात को भी जाहिर कर दिया है कैमरामेंट प्रशांत के साथ अजातिका सेंग ए बीपी न में शामिल हो गए हैं सियम भजन लाल और बीजेपी प्रदेश सद्दक्ष की मौजूदगी में बीजेपी जोईन की है तो लोकसवा चुनाओं से पहले जो आने और जाने का सिलसिला चल रहा है उसमें से ये बड़ी तस्वीर राजस्तान से सामने आई है जहां पर कॉंग्र में उनका स्वागत को सियम भजन लाल और बीजेपी प्रदेश सद्दक्ष की मौजूदगी में किया गया तो कॉंग्रेस को ये जटका लगा है हरियाना में जहां बीजेपी को जटका लगा वहीं कॉंग्रेस से ये तस्वीर सामने आ रहे है और बड़ी खबर महाराष्ट से बीए माराष्ट से बड़ी खबर है सीट शेरिंग को लेकर कॉंग्रेस और उद्धव की पार्टी में तना तनी बढ़ गई है कॉंग्रेस नेता संजय निरूपम ने शिवसेना उद्धव पर सवाल उठाए उन्होंने सोशल मेडिया पर पोस्ट किया है उत्तर पस्चि मुंबई की भी सीट है यह मुझे दो दिन पहले भी बताया गया है यानि अभी तक जब कोई फैसला ने हुआ तो कल अंधेरी इस्ट के नागरदास रोड के नाके पर शिवसेना के प्रमुख आते हैं और अपने उमिद्वार का इंविये के उमिद्वार की घोशना करके चले जाते हैं सबसे पहली बात यह गटबंदन धर्म का उलंगन है जब तक इंविये फाइनल लिस्ट नहीं करती और अधिकृत तोर पर घोशित नहीं करती तब तक कम से कम उन सीटों पर जिन सीटों पर आज भी दावेदारी चल विसना और कॉंग्रेस की निताओं से सवाल पूछा है दूसरी बात यह है कि जिस उमिद्वार को लेकर के आगरा है वो उमिद्वार कौन है वो उमिद्वार यहां के जो खासदार रहे हैं उनके सुपुत्र हैं और वो और लेडी गोटाले एडी की छानबीन में एडी की जांच में पकड़े गए हैं और घोटाला क्या भाई खिच्डी घोटाला अब मैं यह बोलूँगा तो लोग बोलेंगे साब आप शिवसना पे आरूप लगा रहे हैं लेकिन सच तो यह है कि खिच्डी घोटाला हुआ सच यह है कि जो खिच्डी कोविड के जमाने में जो गरीब मजदूर लोग थे मुंबई में रहने वाले लोग खासकर उत्तर भारत के लोग जो थे उसमें दक्षिन भारत के भी लोग थे और मुंबई से बाहर महरास्टा के अलग-अलग जिनों से भी आए हुए मजदूर को मोताज हो गएते ऐसे गरीब मजदूरों के लिए एक बहुत है सुन्दर अच्छा अभियान महानगर पालिका के तरफ से सुरू किया गया था और इन गरीब मजदूरों को फ्री में मुफ्त में खिचडी बाटा जाता था उस खिचडी के बहुत सारे पाकेट मेरे पास किया थे और मैंने भी यहां बहराम बाग में और अलग अलग जगों पे मैंने भी वाटे थे तो संजय निरूपम का आपने सुना कॉंग्रस नेता संजय निरूपम के हमले के बाद शिवसेना UBT के प्रवक्ता आनन दुबे ने उन पर पलटवार किया है तो आरोप प्रत्यारोप का सिसला चल रहा है संजय निरूपम ने शिवसेना उद्धा अगुट पर सवाल उठाए उन्होंने कहा कि MBA का उम्मीदवार अपने मन से घोशित कर देना गटबंदन धर्म का उलंगन है गटबंदन धर्म का पालन नहीं किया गया है इसके साथी साथ प्रत्याशी का जो ट्रेक रिकॉर्ड है उसको लेकर भी संजय निरूपम ने बात की अब प्रवक्ता आनन दूबे ने उन पर परटवार कर दिया है पस्चिन लोग सभाग की सीड़ 2019 में हमने जीती है तो हमरा अधिकार है हम चाहे आज कैंडिडेट उतार दें चाहे कल उतार दे संजय निरूपम जी कॉंग्रेस पार्टी के एक नेता है एक व्यक्तिकत उन्होंने अपनी एक इच्छा जाहिर किये को चुनाव लगना चाहते हैं तो वो कॉंग्रेस पार्टी से कहें न की सोशल मेडिया प्लेट फार्म पर या खुले आम कहें अब कॉंग्रेस पार्टी उन्हें कितने गंभिरता से लेती है नहीं लेती है कॉंग्रेस पार्टी जाने हमारी पार्टी शिवसेना का सीधा मतलब है कि जो सीटों पर जोद 19 में जीता था ओ सीट मांग रहा है उसका उमीदवारा वहां से लड़ेगा तो इसमें कोई पाकिया कि सभी सीटों पर फॉर्मूला तयार हो गया है माविकास अगाडी का डर इतना है उद्दव ठाकरी जी शरत पावर जी का डर इतना है यह लोगों के मन में यह बोखला गये है 48 सीटे है माविकास अगाडी 40 प्लस की तैयारी में है हमारा कोई यह अमिशाजय आये थे मिशन 45 वो तो कमिशन 45 है हमारा मिशन है हर सीट पर जितेंगा और लड़ेगे तो देश की सत्यावाप सत्या में जो परिवर्तन होगा तो महाराष्टा की भूमे से होगा इस वक्त की बड़ी कबर करू करते शाजहां शेक की रिमांड फिर से बढ़ा दी गई है कोट ने चार दिनों की सीवियाई रिमांड पर भेजा है एडी पर हमले के मामले में आरोपी है शाजहां शेक जिसकी रिमांड को बढ़ाए गया है और कोट ने चार दिनों की सी बी आई रिमांट पर भेज़ दिया है तो सी बी आई इससे लगातार पूछ ताच कर रही है और चार दिन इसकी रिमांट और बढ़ गई है और इस वक्त बड़ी कबर है कोलकाता से जहां के परेड मैदाम ने पस्चिम बंगाल के मुख्यमंतरी ममता बनर जी की रैली शुरू हो गई है तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं और आज ही ये सफष्ट हो गया है कि टीमसी अपने 42 उमीदवारों के नाम का एलान करने जा रही है प्रत्याशियों का एलान करेगी और एमसी ने फैसला लिया है कि बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेगी तो कोलकाता ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं हमारे साथ हमारी सायूगी मनोग्या जुड़ गई है मनोग्या कितनी महत्पूर्ण है लोक्सभा के लि अभी ताकि देखें ये बात हो रही थी कि मुष्यमंत्री मम्ता बनर्टी की त्रुनबुल कॉंग्रेस क्या अकेले लड़ेगी या नहीं लड़ेगी लेकिन अब ये बात ताफ हो गई है कि तंस्वीरे माम्ता बनर्टी के बंगाल में जहां पर सीधा निजाना चाहदा है अधीर कॉंग्रेस की कॉंग्रेस कहते हुए त्रुमूल कॉंग्रेस के और मुष्यमंत्री मम्ता बनर्टी के दुखीजे भी हैं बहुत दिल्चस पाकड़े आने वाले हैं लेकिन उसके साथ साथ अगर मैं बंगाल को बात करूं तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आज की इस इसका महच में इस बात से हैं कि यहां पर आने वाली जीर एक तरह से सक्ती प्रदर्सं के तौर पर होती है हर उसकर के लिए जो भिगेट मैदान में उस दिन आहवान करती हैं बिल्कुल पूरी सियासी खबर पर नजर बनाय रखेगा आपके पास फिर आते रहेंगे अपडेट्स के लिए फिलाल बहुत धन्यवाद आपको हमारे साथ जोनने के लिए जानकारी देने के लिए